हेलो एवरीवन, मैं डिवाइन फेमिनिन। आज मैं आपके लिए एक टॉपिक लेकर आई हूँ जो कि अवेकनिंग प्रोसेस। ये आपका भी हो सकता है या आपके पर्सन का भी हो सकता है। हो सकता है कुछ पॉइंट्स मैं रखूँगी तो आपकी हेल्प होगी, जो आपको पता लगेगा कि आपका अवेकनिंग प्रोसेस चल रहा है या हो चुका है या आपके पर्सन का चल रहा है, तो आपसे इस वीडियो की शायद हेल्प हो सकती हो, तो आप इसको शेयर करके रख सकते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट है, जब कोई चीज़ के बारे में आपने कुछ अभी जैसे सोचा, आपने एक थॉट क्रिएट की और वो अचानक से हो जाए और एकदम से ग्रो करने लग जाए, तो समझ जाओ कि आपका प्रोसेस चल रहा है। सेकंड पॉइंट, जब आपको रिपीट नंबर दिखने लगे, मतलब एक ही नंबर है, जैसे one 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 one, two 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 two, three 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 three, जो रिपीट नंबर बार बार एक ही नंबर तीन से चार वाली लिखा हुआ आपको नज़र आए, तो समझ जाना कि आपका प्रोसेस चल रहा है। थर्ड पॉइंट, जब आपको लगे कि आप अपने पुराने फ्रेंड्स, फैमिली मेम्बर्स या रिलेटिव्स से कट आउट शुरू होने हो गए, बस कट आउट शुरू हो गया आपका, या कार्मिक, जिसे आप कार्मिक कह सकते हैं, सोलमेट कह सकते हो, जो भी आपके जानकार में हो, जान मतलब कि कोई भी मेंबर्स हो सकते हैं, आप उनसे कट आउट शुरू हो चुके हो, धीरे धीरे आप उनसे अलग होते जा रहे हो, तो ये भी एक प्रोसेस होता है। फोर्थ पॉइंट, अगर आपको हर जगह मैसेज रिसीव होने लगे हो, कुछ डाउनलोड होने शुरू हो गए हो, कोई मैसेज ड्रीम के द्वारा हो रहे हो, सॉन्ग के द्वारा मैसेज मिल रहे हो, जैसे कुछ सॉन्ग अचानक से आपके सामने पॉपअप हो गया, आपने कभी सुना ही ना हो और अचानक से आपके सामने आया, आपने इसको रिकॉर्ड किया, ये सॉन्ग मैंने कभी नहीं सुना लेकिन मेरे सामने अचानक से ये चीज़ क्या आई, वो डाउनलोडिंग होती है, ठीक है, अचानक से जो सामने आ जाए, कभी सोचा ही समझा ना, ऐसी चीज़ें, ऐसे मैसेज, ऐसा कुछ जो कभी आपने देखा ना हो और अचानक से सामने शो हो जाए, तो ये डाउनलोड्स होते हैं, ठीक है। ये डिवाइन से रिलेटेड भी हो सकती है, कुछ पिक्चर्स हो सकती हैं, कुछ सॉन्ग हो सकते हैं, कुछ मैसेज, कुछ भी ऐसी चीज़ें जो आपने नहीं देखी और अचानक से ऐसी किसी मतलब पीछे किसी पास्ट में, पास्ट जन्म में देखी हो और अचानक से इस जन्म में आपको दिख गई हो, तो ये सब डाउनलोड्स होते हैं, तो समझ जाइए। और कुछ वॉइस मैसेज भी, जैसे इंटरनली आपको कुछ आवाज़ें सुनाई दे रही हो, अचानक से अंदर से कोई आवाज़ आ रही हो, इनर वॉइस जिसे कह सकते हो, ठीक है, तो ये भी प्रोसेस है। और आप या आपके पर्सन नेचर से कनेक्ट होना शुरू करें, मतलब आपको दिन रात से related, weather, birds, animals, God's creation, मतलब हर चीज़ में मज़ा आने लगा, हर चीज़ को एक, एक अलग टाइप से देखना शुरू कर दिया हो कि इसको गॉड ने कैसे बनाया, एक गॉड क्रिएशन नज़र आने शुरू हो गया, आप बहुत इंटरेस्ट ले रहे हो नेचर से रिलेटेड, आपको हर चीज़ अच्छा लग रहा है, तो आपका, आप समझ जाइए कि आपका प्रोसेस चल रहा है।
सिक्स पॉइंट, अगर आप अपनी डाइट पर ध्यान देने लगे हो, आप अपने आप को मतलब चेंज करना शुरू कर दिया अपने आप को कि मुझे ऐसा नहीं, मुझे ऐसा दिखना है, ठीक है। आप अपने आप को बहुत इम्प्रूवमेंट कर रहे हो अपने डाइट को लेके, अपनी एक्सरसाइज, योगा, मतलब अपने आप के बॉडी के ऊपर अपने ध्यान, फिजिकल बॉडी पे फोकस करना शुरू कर दिया हो, तो ये भी एक आ, मतलब कि आ, ये भी एक प्रोसेस है। और आप मतलब अपने जो आपकी स्पिरिट बोलती है, मतलब आपके जो इंट्यूशन बोलती है, आप उसके अकॉर्डिंग चलना शुरू कर दिया हो। आपकी इंट्यूशन गाइड कर रही है कि ये करना है तो आप वही कर रहे हो। अब आप अलग से थॉट क्रिएट नहीं कर रहे, लेकिन अपने इंट्यूशन की मान रहे हो, वही चीज़ कर रहे हो जो आपके इंट्यूशन, आपकी स्पिरिट अलाउ कर रही है। तो समझ जाइए ये आपका प्रोसेस है। सेवन पॉइंट, अगर आपको फियर है कोई, जैसे हो सकता है पास्ट में कुछ आपके साथ कुछ ऐसा हैपन हुआ हो जो आपके अंदर अभी इस जन्म में फियर बन के आया हुआ हो, और आपने कोई भी टाइप का फियर हो उस पर आपने जीत पा ली हो, मतलब उसको आप let go करना सीख गए हो कि अब मुझे इस चीज़ से नहीं डरना है। पहले आप डरते थे, अब इस चीज़ से नहीं डर लगता, आपने इस चीज़ पे काबू कर लिया हो, कंट्रोल कर लिया हो, सीख गया हो, तो आप समझ जाइए और आप इसको फेस करना सीख गए हो। कोई भी फियर है आपके सामने, फेस करना, डील करना सीख गए हो, तो ये आपका अवेकनिंग प्रोसेस है। आप बहुत स्पिरिचुअलिटी की तरफ बढ़ रहे हो, बहुत स्पिरिचुअल वाले सॉन्ग सुन रहे हो या भजन सुन रहे हो, कीर्तन सुन रहे हो, बहुत ज़्यादा मतलब कि इन्वेस्ट अपना टाइम ज़्यादातर गुरुद्वारे, मंदिर या सेवा भाव, मतलब कि कुछ भी हेल्प कर रहे हो लोगों की, बहुत कुछ चेंज अपने मतलब कि स्पिरिचुअल से रिलेटेड गॉड की तरफ अट्रैक्शन आपका ज़्यादा बढ़ रहा हो, स्पिरिचुअल वाले काम मतलब कि सब आप ऐसे काम करने शुरू कर दिए हो जो आपके दिल को अच्छा लग रहा हो, आपको डिवाइन से रिलेटेड काम हो, उन चीज़ों में मन लग रहा है, तो समझ जाइए आप सत्संग में इंटरेस्ट लेने लगे हो, आप बैठ के बातें करते हो, स्पिरिचुअलिटी की बातें करते हो, लोगों को ज्ञान देना शुरू कर दिया है, तो आपका अवेकनिंग प्रोसेस स्टार्ट है। नाइन्थ पॉइंट, अगर आपने आपकी स्पिरिट आपको गाइडेंस दे रही हो, आपने उनकी गाइडेंस को फॉलो करना शुरू कर दिया हो, आपको लग रहा हो कि यही राइट डायरेक्शन है, वो आपको गाइड कर रही है और आप उसी डायरेक्शन में जा रहे हो, उसी के बारे में खुद आ, सोच रहे हो, खुद से ही बातें कर रहे हो, मतलब खुद से ही क्वेश्चन कर रहे हो, खुद से ही आंसर ढूंढ लेते हो। मतलब जैसे आप पहले डिपेंड होते थे लोगों पे, अब डिपेंडेंसी ख़त्म होके खुद से काम करना शुरू किया, खुद पे वर्कआउट किया और खुद से ही मतलब इम्प्रूवमेंट लाने की कोशिश की, अपने लाइफ को, अपनी जर्नी को ग्रोथ करने में खुद से ही हेल्प की, तो आप समझ जाइए आप अवेकन हो चुके हो या अवेकनिंग प्रोसेस चल रहा है। टेंथ पॉइंट है, अगर आपकी जर्नी में आ, कोई भी जर्नी से रिलेटेड पैटर्न है, आप जर्नी के अकॉर्डिंग काम करना शुरू किया है, जो भी इसके पैटर्न को फॉलो कर रहे हो, हर एक चीज़ को समझते हुए चल रहे हो कि इस ये ये पैटर्न है, मुझे ऐसे ग्रो करना है, इसमें ये चीज़ है, एक एक छोटी चैनलिंग मैसेज मतलब ड्रीम डिकोड हर चीज़ करना सीख गए हो, सीख रहे हो, या आपको चैनलिंग होनी शुरू हो गई है डिवाइन की तरफ से, या आप बहुत स्पिरिचुअलिटी मतलब डिवाइन के साथ अलाइन हो गए हो, तो ये आपका ये भी एक प्रोसेस चल रहा है। अगर आपको इस वीडियो से हेल्प मिलती हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, सिर्फ येस और नो, ठीक है। तो थैंक यू सो मच.